आप लोगों ने देखा होगा 8 दिसंबर 2021 में जो हमारे पहले CDS थे, chief of defence staff Bipin Rawat साहब, इनकी एक हवाई दुर्घटना में मौत हो गई थी। और तब से आप देख रहे होंगे कि ये जो पद है CDS का, एक खाली बना हुआ था और इसके पर एक नए नाम की एक तरह से मंथन हो रहा था। और हमारे देश को अब नए CDS के रूप में, दूसरे CDS के रूप में अनिल चौहान मिल चुके हैं। आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि CDS आखिर होता क्या है, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ होता क्या है। तो आपको बता दूं कि भारतीय सशक्त बल है ना, तीनों, चाहे आपकी थल सेना हो, वायु सेना हो या जल सेना हो, इन बलों के चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के सैन्य प्रमुख और स्थायी अध्यक्ष होते हैं आपके CDS. Chief of defence staff भारतीय सेना में सक्रिय ड्यूटी पर सर्वोच्च रैंक वाला वर्दीधारी अधिकारी है और रक्षा मंत्री का मुख्य सैन्य सलाहकार भी होता है CDS, और प्रमुख सैन्य मामलों के विभाग का भी प्रमुख होता है CDS. और इस पद की स्थापना 1 जनवरी सन 2020 में की गई थी। और इसमें जो नियुक्त होता है ना CDS के रूप में, जैसे अनिल चौहान साहब हैं, इनका कार्यकाल कितना रहेगा? 3 साल या 65 वर्ष की आयु, जो भी पहले हो। यहां जो भी पहले होने का मतलब समझिए आप लोग कि मान लीजिए किसी की नियुक्ति 60 साल की उम्र में हो रही है, तो जब वो 3 साल का कार्यकाल पूरा करेगा 63 हो जाएगी, वो आसानी से अपना कार्यकाल पूरा कर पाएगा। मान लीजिए कोई 64 साल का है और उसकी नियुक्ति होती है, तो आप देखेंगे 1 साल के बाद ही वो 65 का हो जाएगा, उसे पद छोड़ना पड़ेगा। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। और बिपिन साहब के बारे में बता देता हूं कुछ पॉइंट। अगर बिपिन पहले हमारे चीफ डिफेंस स्टाफ थे, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इनका जन्म आप देखेंगे कब हुआ था, 16 मार्च उन्नीस सौ अंठावन में पौड़ी गढ़वाल जिला में हुआ था और उत्तराखंड में हुआ था। ठीक है, और 8 दिसंबर 2021 में नीलगिरी जिला तमिलनाडु में इनकी हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मौत हो गई थी और इनकी पत्नी भी उसी दुर्घटना में मौत हुई थी उनकी, जिनका नाम था मधुलिका राव रावती। और इनकी शिक्षा की बात करें तो राष्ट्रीय रक्षा अकादमी से इन्होंने बीएससी की हुई थी, भारतीय सैन्य अकादमी से भी पढ़े हुए थे, रक्षा सेवा स्टाफ कॉलेज मद्रास विद्यालय से एमफिल किया हुआ था, US army command and general staff college से इन्होंने आईएलई किया हुआ था, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय से पीएचडी किया हुआ था। और सेना में आप देखेंगे कि 16 दिसंबर 1978 से 8 दिसंबर 2021 तक अपना काम किया इन्होंने, सेवाएं दी। तो ये भी याद रखिएगा। और इन्हें कई पुरस्कार भी मिले थे। किन्हें? बिपिन रावत साहब को परम विशिष्ट सेवा मेडल, उत्तम युद्ध सेवा पदक, अति विशिष्ट सेवा मेडल, युद्ध सेवा पदक, सेना पदक, विशिष्ट सेवा पदक और पद्म विभूषण भी इन्हें मिला था। चलिए अब हम लोग अनिल चौहान साहब के बारे में बात कर लेते हैं। ये आप लोग देख रहे होंगे अनिल चौहान हमारे नए CDS हैं। तो इनका जन्म 18 मई 1961 को उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले में हुआ था। और आप देखेंगे 1981 में, कब? 1981 में 11वीं गोरखा राइफल्स में कमीशन दिया था, यानी कि 1981 में ये सेना में आए थे। और उत्तराखंड को अगर आप लोग देखना चाहें तो आप देखिए उत्तर प्रदेश से अलग करके उत्तराखंड आपका नया राज्य बना था। कब की बात है? 9 नवंबर सन 2000 की। इसकी राजधानी देहरादून है। इसकी सीमा आप देखिए हिमाचल प्रदेश से लगती है, उत्तर प्रदेश से लगती है और अंतर्राष्ट्रीय सीमा चाइना से और नेपाल से लगती है। यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे 70 सीटें हैं, राज्यसभा में 3 सीटें हैं, लोकसभा में 5 सीटें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। और आप देखेंगे कि 40 वर्षों के करियर में इन्होंने कई पदों पर काम किया है। लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान ने कई कमांड स्टाफ और सहायक नियुक्तियां हासिल की हैं। उन्हें जम्मू कश्मीर और पूर्वोत्तर में आतंकवाद विरोधी अभियान में व्यापक अनुभव रहा है और आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन में उन्हें महारत भी हासिल रही है। और आप देखेंगे कि अनिल चौहान की शिक्षा की अगर बात हो तो इन्होंने शिक्षा आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि राष्ट्रीय रक्षा अकादमी खडकवासला से पूरी की हुई है और भारतीय सैन्य अकादमी देहरादून से इन्होंने पढ़ाई की हुई है। इनकी बारामूला में भी तैनाती रही है। आईएम देहरादून और आईएमए देहरादून और राष्ट्रीय रक्षा अकादमी खडकवासला के पूर्व छात्र रहे लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान ने उत्तरी कमान के बारामूला सेक्टर में मेजर जनरल के पद पर इन्फेंट्री डिवीजन की कमान संभाली। बाद में पूर्वोत्तर में एक कोर की कमान संभाली और फिर सितंबर 2019 से पूर्वी कमान के general officer commandant in chief बने और 31 मई 2021 को सेवा से सेवानिवृत्त होने पर उसी पद पर बने रहे, यानी कि 31 मई 2021 को ये सेवानिवृत्त हो गए थे। और पौड़ी से ही मिला है देश को दूसरा CDS, क्योंकि बिपिन रावत भी उत्तराखंड के ही थे, पौड़ी गढ़वाल के ही थे और जिनकी मौत आप देखेंगे दो, हवाई दुर्घटना में हुई थी। केंद्र सरकार द्वारा इस पद के लिए अनिल चौहान की नियुक्ति हुई है।
तो ये भी याद रखिएगा। और बहादुरी के लिए इन्हें कई मेडल भी सम्मानित हो चुके हैं। कौन? अनिल चौहान। सेना में विशिष्ट और शानदार सेवा के लिए लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान को परम विशिष्ट सेवा पदक, उत्तम युद्ध सेवा पदक, अति विशिष्ट सेवा पदक, सेना पदक और विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया है। वह एनएस एनएसए अजीत डोभाल के मिलिट्री एडवाइजर भी रहे हैं और चौहान ने अंगोला में संयुक्त राष्ट्र मिशन के रूप में भी काम किया था। और यूएन के बारे में जब बात होती है ना, तो आप सभी जानते हैं कि संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है और यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है। और इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी और न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं कि अनिल चौहान साहब की है और इसी में आप लोगों ने CDS पद के बारे में बात कर ली है और विपिन रावत साहब के बारे में बात कर ली है और उत्तराखंड पर भी बात कर ली है। तो इस तरह के क्वेश्चंस कई बार आप देखते हैं कि परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं, आते रहते हैं, तो आपको मालूम होना चाहिए। और राष्ट्रपति साहेब के द्वारा आप देखिए इसे नियुक्त किया जाता है CDS को, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।